नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है HFCL limited. ये स्टॉक 147 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 4.68% का डाउन मूव दिया था। मार्केट कैप हो गई है इसकी 21,217 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 37.60% है। बुक वैल्यू 27.40 है। Dividend yield 0.14% and face value 1 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दें, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो स्टॉक 50 एंड 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है, ये एक अच्छी बात है। पी रेशियो की बात करें तो मीडियम से थोड़ी सी ऊपर है 5 इयर्स के टाइम स्पैन पे, एंड 1 मंथ पे देखें तो आ, कहीं ना कहीं मीडियम से बहुत छोटू सी ऊपर है, मीडियम के ऊपर ही बोल सकते हैं आप। सो आ, कोई दिक्कत परेशानी की बात नहीं है। सेल्स एंड मार्जिन की बात करें तो यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा सा हमारा रिकवर हुआ था। सेल्स क्वार्टर ऑन क्वार्टर हालांकि यहाँ पे डिक्रीज होती हुई दिखाई दी है। अभी के लिए चलते हैं इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए हमें आ, हमने जो लास्ट एनालिसिस करी थी तो हमने बात करी थी कि ये इसका काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 151 का, इसके ऊपर ही सस्टेन करता है एंड चैनल से भी निकल गया था, तो ये एक अच्छी बात है। हालांकि अपनी रेजिस्टेंस 1 से बार बार रिजेक्शन लेके आ रहा था, दो बार इसने रेजिस्टेंस 1 से रिजेक्शन लिया है, उसके बाद ये बाहर ही सस्टेन करता था। मार्केट डाउन भी गई थी, आपको पता है मंडे को भी मार्केट डाउन थी, तब भी इसने बहुत छोटू सा मूव दिया था, नीचे स्टॉक ज़रूर गया था अपनी रेजिस्टेंस को ब्रेक करके। तो अभी के लिए अगर देखें तो इसने अपनी रेजिस्टेंस को, अपने सपोर्ट को ब्रेक किया है एंड नीचे वाला जो सपोर्ट है वहाँ से रिवर्स लेके आया है। 146.25 का हम सपोर्ट लेके चले थे और इसने जो लो लगाया है वो 146.25 का ही लगाया है, वहीं से रिवर्स लेके आया है और ये काफ़ी प्रोमिनेंट सपोर्ट था। तो अभी के लिए तो ये सपोर्ट ठीक ठाक है एंड लग भी स्ट्रॉन्ग रहा है। Let's see अब कैसे बिहेव करता है, क्योंकि इसके नीचे इसका पिवट भी आता है फिर तो पिवट से तो अभी ये स्टॉक ऊपर ट्रेड कर रहा है एंड अभी के लिए एक बार हम बॉलिंजर बैंड लगा के देखते हैं। Let's see ये कहाँ पे है। तो ये देखिए 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज के बिल्कुल ऊपर है, तो ये भी एक अभी के लिए अच्छी बात है। अगर यहाँ से रिवर्सल लेते तो बहुत अच्छी बात रहेगी। अभी के लिए एक बार देखते हैं R S I. R S I 53.44 पे है एंड आर एस आई ठीक ठाक स्टेज पे है, यहाँ पे इसको सपोर्ट भी है। ये देखिए बिल्कुल वहीं पे ट्रेड करी थी, यहाँ पे सपोर्ट भी है। हो सकता है यहाँ से हमें रिवर्सल देखने को मिला अगर कल मार्केट साथ देती है, क्योंकि इसकी गिरावट का ना कोई प्रोमिनेंट रीज़न नहीं है कि कोई ऐसी न्यूज़ आई हो या कुछ हो, तो ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला है। वीकली आर एस आई जो है वो हमारी है 66.86 पे एंड यहाँ पे देख सकते हैं कि आप इसको सपोर्ट यहाँ पे ज़रूर है, तो यहाँ से भी रिवर्सल ये आर एस आई ले सकती है। अभी के लिए 3.82% के डाउन मूव मिले हैं इस वीक में, हालांकि 3 ही दिन हुए हैं अभी के लिए, दो दिन और बाकी हैं इस वीक के। Let's see क्या होता है, बट आरएसआई काफ़ी अच्छी स्टेज पे है एंड यहाँ पे मुझे लगता है कि वो अप ट्रेंड अभी इंटैक्ट है क्योंकि आरएसआई 60 के ऊपर है। अभी के लिए चलते हैं इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए सबसे पहले तो इसका प्राइस बैंड 20% का है एंड इलेवेंथ को न्यूज़ आई थी जो कि आज आज न्यूज़ आई है आफ्टर मार्केट कि 19 सितंबर को एक मीटिंग है Dolat Capital mid cap and small cap companies expert conference 2024 जो कि है सितंबर 19 को मुंबई में, तो वो ये अटेंड करने वाले हैं। एंड दूसरा है कि मैनेजमेंट एक और चीज़ में पार्टिसिपेट करिए और वो वर्चुअली रहेगा, Bharat connect conference 2024 hosted by Arihant Capital on Wednesday twenty fifth of September. तो ये भी दोनों चीज़ें अटेंड करने वाले हैं। ये चीज़ के बारे में इसने इन्फॉर्मेशन दी है। अभी के लिए देखिए delivery percentage 72.80%, this is a quite fine number. तो मतलब 73% का डिलीवरी परसेंटेज इसमें गया है, जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग नंबर है। वॉल्यूम की बात करें तो कल वॉल्यूम आया था 18.37 मिलियन का, आज वॉल्यूम आया 27.14 मिलियन का। वॉल्यूम में जंप ज़रूर देखने को मिला है। अब देखिए यूजुअली क्या होता है जब स्टॉक ना थोड़ा सा, क्योंकि आज आपको पता है कि मार्केट भी डाउन थी, तो जब स्टॉक थोड़ा सा डाउन जाता है ना तो कई बार फियर सेल भी होता है और यहाँ पे clear scene, clear case of profit booking का भी माना जा सकता है, क्योंकि कोई न्यूज़ नहीं है, कोई कुछ ऐसी चीज़ नहीं है जिसकी वजह से स्टॉक डाउन गया हो। तो यस, और ऐसा भी नहीं है कि मार्केट, और मार्केट में आज जो डाउन मूव आया है उससे बड़ा डाउन मूव पहले आया था और तब इतना ज़्यादा ये स्टॉक नीचे नहीं गिरा। तो मुझे लगता है कि इसमें रिवर्सल की पूरी पूरी संभावना है और कल आ सकता है रिवर्सल। अब देखिए ना आए तो एक अभी सपोर्ट भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और कोई प्रोमिनेंट रीजन भी नहीं है, तो ऑफकोर्स टेक्निकली तो ये लग रहा है कि हाँ रिवर्सल आ जाएगा। अब रिवर्सल जब आएगा तो हो सकता है ये स्टॉक 151 को क्रॉस ना कर पाए, ये भी सिनेरियो ज़रूर बनता है यहाँ पे। एंड ये आरएसआई थोड़ा सा हो सकता है हिकअप ले 60 के आसपास, एंड जब ये क्रॉस करने लगे तो 60 के आसपास अपने आप ही हिकअप हो जाएगा अगर ये क्रॉस नहीं कर पाएगा। तो अभी के लिए जो इसके मंथ के एंड के टारगेट हैं उसको अचीव करने के लिए हमें four sixteen point four six percent के मूव की ज़रूरत है एंड uh, यही टारगेट हमें इंटैक्ट रखेंगे। अभी थोड़ा सा देख लेते हैं कि साइडवेज तो नहीं जाता। अगर ये साइडवेज जाता है, क्योंकि आरएसआई थोड़ी वैसे हाई तो नहीं बोल सकते, एक बार इसकी मंथली आरएसआई चेक कर लेते हैं। तो मंथली आरएसआई 75.59 पे है, तो इतनी भी कुछ ऊपर नहीं है, थोड़ी सी सेटल हो जाए तो बड़ी अच्छी बात है। लाइक यहाँ पे 71.47 के आसपास होके जाए तो बहुत अच्छी बात रहेगी, अदरवाइज इतनी कोई ज़्यादा हाई आरएसआई नहीं है। एंड मूव की अगर बात करें तो मूव तो देखिए ये कब से दे रहा है, ये चालू हुआ था थर्टीन फोर्टीन मार्च को एंड फोर्टीन मार्च से ही अप ट्रेंड में ही है। काफ़ी अच्छे इसने मूव दिए हैं। एक बार थोड़ा सा हम चेक करते हैं कितने परसेंट के इसने मूव दिए हैं। ओके, तो ये थोड़ा सा हमें करना पड़ेगा इसका। ओके, तो यहाँ तक के इसने मूव दिए हैं नाइन्टी फोर परसेंट, यहाँ पे ninety one point six five percent, मतलब नाइन्टी टू परसेंट के मूव। बहुत स्ट्रॉन्ग मूव होते हैं। देखिए अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये सितंबर चल रहा है, तो आ, मार्च के भी हाफ और इसका भी हाफ, तो मतलब छः महीने में आपको हंड्रेड परसेंट के आसपास के मूव मिल रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है। और अगर किसी ने स्विंग ले लिया होगा तब तो ऑफकोर्स और ज़्यादा मूव मिले होंगे। तो अभी के लिए यही हमारे टारगेट है। एंड फ्रेश एंट्री की अगर यहाँ पे बात करें ट्रेडिंग व्यू की, तो यहाँ पे बाई की है फ्रेश एंट्री एंड मुझे भी लगता है कि यहाँ पे बाइंग की एंट्री तो आ, बनती है। साथ के साथ अगर अब कैंडल पैटर्न को अगर हम रीड करें तो कैंडल पैटर्न देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हमें देखने को मिला है, ट्विजर टॉप तो नहीं बोल सकते, ट्विजर टॉप तो नहीं है, बट ये अभी थोड़ा सा हमें आर वन से रेजिस्टेंस देखने को मिली है, रिजेक्शन देखने को मिली है। उसके बाद हमें यहाँ पे तो बुलिश पैटर्न बन रहा है, बट अगर ये देखें तो ये मार्केट बुलिश थी एंड बुलिश में हमें थोड़ा सा यहाँ पे देखने को मिला है हैमर एंड उसके बाद इन्वर्टेड हैमर, तो ये हैंगिंग मैन का भी काम कर सकता है। और उसके बाद डाउन मूव देखने को मिला, तो प्रॉफिट बुकिंग भी है थोड़ा सा। तो यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर बोलूँगी कि स्टॉप लॉस ज़रूर लेके चलें। स्टॉप लॉस जो इसका मेजर वाला बनता है ये मुझे लगता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है 140 का, तो आप अपने एपेटाइट के अकॉर्डिंग स्टॉप लॉस लेके चलें, बट येस मैं अपने जो सपोर्ट स्ट्रॉन्ग है उनकी बात कर रही हूँ। एंड अभी के लिए जहाँ पे ये ट्रेड करा है वो तो डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग है, बट ये बहुत पास है उसके, तो अगर थोड़ी छोटी सी फ्लक्चुएशन आती है तो ब्रीच हो सकता है, एक दो बार ब्रीच हुआ तो फिर स्टॉक का हाथ खुल जाता है नीचे जाने के लिए, तो उस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रख के चलें। एंड रेस्ट ये मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए, पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।